Hey guys, welcome to my channel DAAWAT. तो चलिए आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत सा लेस cake या कॉलर cake भी आप लोग इसे कह सकते हैं। देख ही सकते हैं एकदम बेकरी जैसा सॉफ्ट और स्पॉन्जी cake हमने घर पर ही बनाया है। इस बर्थडे cake को घर पर किस तरह से आसानी से बना सकते हैं, यही आज इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं। बहुत ही आसान सी रेसिपी है हमेशा की तरह ही। तो सबसे पहले गाइस हम लोग यहाँ पर cake बेक करने के लिए टिन तैयार कर लेते हैं। तो आज मैंने यहाँ पर ये सेवन इंचेस का या सात इंच का एल्यूमिनियम का टिन लिया है। आप कोई भी सिक्स या सेवन इंचेस का टिन यहाँ पर ले सकते हैं। तो इसे मैंने तेल से ग्रीस कर लिया है और बटर पेपर भी तेल से ग्रीस करके इस तरह से हम लोग इसे साइड में रख देंगे। और आज हम लोग यहाँ पर प्रीमिक्स से ये cake बनाने जा रहे हैं। तो यहाँ पर मैंने चॉकलेट प्रीमिक्स लिया है 200 ग्राम और उसमें हम लोग बस थोड़ा-थोड़ा करके पानी मिलाएंगे। आधा कप के करीब हमने पानी लिया है, करीबन ऑलमोस्ट 100 एम एल के करीब पानी लिया है। थोड़ा-थोड़ा करके हम लोग इसका बैटर तैयार करेंगे। अगर आपके पास प्रीमिक्स नहीं है तो आप लोग इसे मैदे से बना सकते हैं। अगर आप अंडे वगैरह खाते हैं तो आप अंडे से भी ये cake बना सकते हैं, अंडे का यूज़ करके। तो दोनों वीडियोस के लिंक जो है हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, तो आप लोग वहां पर जाकर दोनों वीडियो चेक कर सकते हैं। यहाँ पर पूरा आधा कप यानी कि 100 एम एल के करीब पानी यूज़ किया है और 2 टीस्पून के करीब हमने इसमें कुकिंग ऑयल या रिफाइंड ऑयल भी डाल दिया है। सनफ्लावर ऑयल मैंने आज यहाँ पर यूज़ किया है। हल्के हाथ से इसे मिला देंगे और बैटर की कंसिस्टेंसी भी देख सकते हैं गाइज, इस तरह से होनी चाहिए। चलिए इस बैटर को हम लोग ग्रीस किए हुए टिन में इस तरह से डाल देते हैं और इसे 3 से 4 बार इस तरह से टैप कर लेंगे ताकि एक्स्ट्रा की हवा निकल जाए। अब इसे हम लोग बेक करने के लिए रख देते हैं। cake बेक करने के लिए हमने ये जो पतीला है इसे 5 मिनट पहले ही लो फ्लेम पर गर्म या प्रीहीट किया है। इसके अंदर एक स्टैंड भी डाल दिया है। अब हम लोग cake टिन जो है इसे इसके अंदर रखकर इसे पूरी तरह से ढककर इस तरह से प्लेट से 30 या 35 मिनट तक बेक कर लेंगे लो फ्लेम पर। पूरे 30 मिनट्स यानी कि 30 मिनट होने के बाद आप लोग देख सकते हैं गाइस हमारा cake यहाँ पर अच्छे से राइज हो चुका है और टूथपिक भी क्लियर आ गई है। इसका मतलब है ये पूरी तरह से बेक हुआ है। इसे हम लोग ठंडा होने देंगे और जब तक हमारा cake ठंडा हो जाता है तब तक हम लोग यहाँ पर उस डेकोरेशन के लिए व्हिपिंग क्रीम या Whipped क्रीम तैयार कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने 220 एम एल के करीब व्हिपिंग क्रीम, एकदम ठंडी वाली चिल्ड वाली क्रीम बीटर से बीट कर ली है। स्टिप पिक्स आने तक देखिए क्रीम भी तैयार है। अब हम लोग cake भी ठंडा हो चुका है, उसे डीमोल्ड कर लेते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पर cake हमारा बहुत ही अच्छी तरीके से तैयार हुआ है। आज मैंने यहाँ पर ये रेडीमेड वाला प्रीमिक्स यूज़ किया है। देख सकते हैं cake एकदम सॉफ्ट और स्पॉन्जी बना है गाइज। अगर आप किसी के बर्थडे पर खास करके cake बना रहे हैं तो आप लोग प्रीमिक्स का यूज़ ज़रूर कर सकते हैं। अब इस cake को हमने तीन लेयर्स में इस तरह से कट कर दिया है। देखिए अंदर से भी जाली आप लोग देख सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा एकदम जालीदार ये cake बना है। नीचे का जो बटर पेपर है उसे भी मैं इस तरह से निकाल देती हूँ। और अब हम लोग यहाँ पर शुगर सिरप तैयार करेंगे। आधा कप नॉर्मल पानी और उसमें दो से तीन चम्मच चीनी हमने मिला दी है। अच्छी तरह से इसे डिज़ोल्व कर लेंगे। हमारा शुगर सिरप भी तैयार है। इसे हम लोग cake को मॉइस्ट कर सकते हैं। अब हमने यहाँ पर एक cake बोर्ड लिया है। इसके ऊपर थोड़ी सी क्रीम लगाकर हम लोग पहली लेयर रख देंगे। पहली लेयर को हम लोग शुगर सिरप से अच्छी तरह से सोक कर लेंगे। और ध्यान रखिएगा, चॉकलेट cake है तो थोड़ा सा शुगर सिरप ज़्यादा यूज़ कीजिएगा, क्योंकि चॉकलेट cake थोड़े से जल्दी ड्राई हो जाते हैं। इसके बाद हमने जो क्रीम बनाई थी उसे हमने इसके ऊपर पाइपिंग बैग की हेल्प से स्प्रेड कर दिया है। और फिर उसके ऊपर हमने यहाँ पर थोड़ी सी चॉप्ड कटी हुई चेरीज भी डाल दी है और उसके ऊपर थोड़ा सा जाएगा डार्क कंपाउंड चॉकलेट। आप चाहे तो यहाँ पर choco chips, dairy milk chocolate के टुकड़े, नहीं तो जो चॉकलेट सिरप आता है, चॉकलेट सॉस आता है, वो भी डाल सकते हैं। इसके बाद सेकेंड लेयर जाएगी, उसे भी हम लोग सेम उसी तरह से शुगर सिरप से सोक कर लेंगे। फिर से हम लोग उसके ऊपर क्रीम की लेयर लगा देंगे, हल्के हाथ से स्प्रेड कर देंगे और उसके बाद फिर से जाएगी चॉप्ड चेरीज और चॉकलेट भी। आज हम लोग यहाँ पर ये लेस या कॉलर वाला black forest cake बना रहे हैं। एकदम प्रीमियम रॉयल सा ब्यूटीफुल सा ये cake बनता है। बहुत ही आसान सी रेसिपी है, दिखने में बस ये थोड़ा सा मुश्किल लगता है बनाने में, लेकिन आज मैंने आपके साथ इतनी ईजीएस्ट इसकी रेसिपी और एकदम डिटेल में step by steps recipe share की है कि आप लोग इसे बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। थर्ड लेयर भी गाइज हमने यहाँ पर रख दी है, उसे भी शुगर सिरप से सोक करना है। अब जो cake है उसे हम लोग ना क्रम कोट करेंगे। क्रम कोटिंग का मतलब ये होता है कि जो छोटे-छोटे दाने या थोड़े से यहाँ पर क्रम्स निकलते हैं उसे हम लोग cake के अंदर ही दबा देंगे। इसके लिए आपको कुछ नहीं, बस थोड़ी सी कम क्वांटिटी में क्रीम आपको इस तरह से cake के ऊपर लगानी है और बस इस तरह से पैलेट से उसे cake के ऊपर स्प्रेड करना है। इससे आपकी जो फाइनल फिनिशिंग होगी वो एकदम परफेक्ट होती है, तो इसलिए आपको क्रम कोट करना बिल्कुल ऑप्शनल है, चाहे तो आप लोग कर सकते हैं, नहीं तो ज़्यादा क्रीम लगाकर डायरेक्ट इस तरह से आप लोग इसे भी डेकोरेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने क्रम कोटिंग के बाद cake को 10 मिनट के लिए फ्रिज में रख दिया था ताकि ये क्रीम थोड़ी सी सेट हो जाए और इसके बाद हमने निकाल कर अब फाइनल फिनिशिंग यहाँ पर शुरू कर दी है। तो फाइनल फिनिशिंग के लिए आपको बस थोड़ी सी ज़्यादा क्वांटिटी में Whipped cream लगाकर cake को इस तरह से क्रीम से कवर करना है। इसका डिटेल वीडियो भी है, उसकी लिंक जो है वो नीचे हमने दी है। आज हम लोग यहाँ पर थोड़ा सा फास्ट में दिखा रहे हैं क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। देखिए इस तरह से cake हमारा आइसिंग होकर तैयार है। अब हम लोग क्या करेंगे, एक धागा लेकर इसका जो पूरा डायमीटर है, साइड है इसकी, उसका नाप ले लेंगे और उसी धागे के नाप का हमने यहाँ पर ये जो बटर पेपर है उसे इस तरह से कट कर दिया है। इसकी हाइट हमने cake के इतनी ही या थोड़ी सी ज़्यादा रख सकते हैं आप लोग। इसके ऊपर हम लोग cake की जो कॉलर या लेस है उसे बनाएंगे।
तो वही चॉकलेट वाली खूबसूरत लेस बनाने के लिए हमें चॉकलेट चाहिए होगा। तो यहाँ पर हमने 100 ग्राम के करीब चॉकलेट लिया है। इसे बस गर्म पानी के ऊपर हल्का सा हमें मेल्ट करना है। जो नीचे का पानी है बाउल को टच नहीं होना चाहिए। चॉकलेट यहाँ पर पूरा मेल्ट हो चुका है। इसमें आपको कुछ भी ऐड नहीं करना है गाइस, ना ही बटर ना ही दूध, सिर्फ चॉकलेट को मेल्ट करना है। हल्का सा ठंडा होने देंगे, एकदम गरम गरम चॉकलेट नहीं है, हल्का सा ठंडा है लेकिन पूरी तरह से मेल्टेड है। और पाइपिंग बैग में ये मेल्टेड चॉकलेट डाल दिया है। पाइपिंग बैग को बस आपको छोटा सा छेद करना है इस तरह से, और जो बटर पेपर हमने नीचे रखा था ना उसके ऊपर बस आपको इस तरह से ये डिज़ाइन बनानी है। बस आपको कुछ भी नहीं, क्रिस क्रॉस में आपको ये डिज़ाइन बनानी है। लेकिन हाँ, ये डिज़ाइन बनाते टाइम आपको बीच बीच में बहुत ज़्यादा गैप्स नहीं छोड़ने हैं, एकदम कॉम्पैक्ट आपकी ये डिज़ाइन होनी चाहिए, तभी आपकी जो लेस है वो बिल्कुल भी टूटेगी नहीं। देख सकते हैं यहाँ पर हमारी लेस इस तरह से तैयार है और बस पाँच से छः मिनट के बाद ही हमारी जो लेस है वो इस तरह से सूख चुकी है। एकदम ड्राई नहीं, हल्की सी है, लेकिन हाथ को हाथ लगाने से चिपक नहीं रहा है चॉकलेट। तो आपकी लेस तैयार है। क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ड्राई होगी ना तो ये टूटेगी, तो हमें बहुत ज़्यादा ना ही गीली चाहिए और ना ही ड्राई चाहिए। तो आपको बस थोड़ा सा चॉकलेट ड्राई होने के बाद आपको ये लेस उठाकर हल्के हाथ से जो cake है इसके ऊपर इस तरह से स्टिक करनी है, चिपकानी है, बिल्कुल भी प्रेशर नहीं देना है। देख सकते हैं इस तरह से। और बस जहाँ पर भी गैप्स है वहाँ पर हमें इस तरह से कर लेंगे और cake को बस आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। और इसके बाद हम लोग यहाँ पर थोड़ा सा ये चॉकलेट है उसे कद्दूकस कर ले लेंगे, यानी कि हम लोग चॉकलेट श्रेडिंग बनाएंगे। देखिए इस तरह से तैयार है ये cake के ऊपर डालने के लिए। आधे घंटे के बाद हमारा cake भी तैयार है गाइस। इसे हमने फ्रिज से निकाल दिया है। और ये निकालते समय आपको एकदम पेशेंस की ज़रूरत है, एकदम हल्के हाथ से आपको इसे निकालना है, नहीं तो ये लेस बहुत ही ज़्यादा डेलिकेट है तो ये टूट सकती है। तो पूरा बटर पेपर निकालने के बाद हम लोग cake को थोड़ा सा डिज़ाइन से डेकोरेट करेंगे। तो यहाँ पर मैंने टू डी नंबर का नोज़ल लिया है और इस तरह से हम लोग उससे डिज़ाइन बना लेंगे। आपको जो भी डिज़ाइन पसंद है उस तरह से आप लोग इस cake को डेकोरेट कर सकते हैं। देखिए ये जो हमारी चॉकलेट की लेस है कितनी ज़्यादा खूबसूरत लग रही है। नीचे बॉर्डर की डिज़ाइन बनाने के लिए हमने छोटा वाला स्टार नोज़ल यूज़ किया है और इस तरह से ये बॉर्डर पे भी डिज़ाइन दे दी है। इससे हमारा cake और भी ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। और जो बीच में जगह खाली बचती है वहाँ पर हम लोग ये जो चॉकलेट श्रेडिंग या हमने जो चॉकलेट कद्दूकस किया है उसे डाल देंगे और साइड्स में थोड़ी सी चेरीज भी लगा देंगे। देखिए गाइस, हमारा एकदम खूबसूरत सा बेकरी जैसा cake घर पर ही तैयार है, है ना। तो आप लोग भी घर पर किसी का बर्थडे है तो ज़रूर ये खूबसूरत सा लेस cake, क्योंकि हर बार से थोड़ा सा अलग डेकोरेशन है, दिखने में ज़्यादा खूबसूरत लगता है, तो ये cake ज़रूर आप लोग बना सकते हैं। मैंने एकदम डिटेल में इसकी रेसिपी आपके साथ शेयर की है। तो आई होप आपको ये रेसिपी हमेशा की तरह ही पसंद आई होगी। तो ज़रूर रेसिपी ट्राई कीजिएगा, अच्छी लगी है, हमेशा की तरह पसंद आई है। वीडियो को एक लाइक और हमारे DAAWAT चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो देख ही सकते हैं यहाँ पर ये cake कितना ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनता है और हाँ, खाने में भी उतना ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो चलिए मिलते हैं इसी तरह की एक नई सी वीडियो के साथ या नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।